हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कई सारे एडवाइजर्स नंबर ऑफ पॉलिसीज बढ़ाने के चक्कर में अपनी कई सारी पॉलिसीज स्प्लिट करते हैं, शायद लैक ऑफ नॉलेज की वजह से, मतलब ज्ञान नहीं होने की वजह से। तो फिर Policy split karna कहाँ तक सही है और कहाँ तक गलत है, आइए जानते हैं आज के इस वीडियो में, जिसका टॉपिक है things to be understood before you split the policy. दोस्तों वेलकम बैक, मैं Milind Walawalkar, development officer and SBA from MDO two, आप सभी लोगों का आज के इस नए वीडियो में स्वागत करता हूं। दोस्तों, कोई भी Policy split करने से पहले हमें सबसे पहले एक बहुत बड़ी बात का ध्यान रखना होगा, जो है कस्टमर का फायदा। LIC में कोई भी पॉलिसी लेते समय कुछ डिस्काउंट्स स्पेशली कस्टमर को दिए जाते हैं। सबसे पहला डिस्काउंट होता है हाई सम एश्योर्ड रिबेट। अगर आप ये नीचे का चार्ट गौर करो तो आपको पता चलेगा कि अगर 914 माने एंडोमेंट पॉलिसी अगर कोई लेता है तो 1,95,000 तक कोई डिस्काउंट नहीं है, मगर 2 लाख से आगे 4,95,000 तक 2 रुपीज़ पर थाउजेंड डिस्काउंट दिया जाता है। अगर यही पॉलिसी 5 लाख या उससे आगे ली जाए तो उसके ऊपर 3 रुपीज़ पर थाउजेंड डिस्काउंट दिया जाता है। अगर आप जीवन लक्ष्य की बात करो तो 1,90,000 सम एश्योर्ड तक कोई डिस्काउंट नहीं है, मगर 2 लाख से लेके 4,90,000 तक 2 रुपया पर थाउजेंड डिस्काउंट और 5 लाख के आगे लेते हैं तो 3 रुपया पर थाउजेंड डिस्काउंट होता है। और वही चीज़ अगर जीवन उमंग पॉलिसी ले तो 4,75,000 तक कोई डिस्काउंट नहीं है, मगर 5 लाख से 9,75,000 तक 1.25 rupees per thousand, 10 lakhs to 24,75,000 1.75 rupees per thousand और 25 लाख के आगे अगर आप लो तो 2 रुपया पर थाउजेंड आपको डिस्काउंट दिया जाता है। हर पॉलिसी का हाई सम एश्योर्ड रिबेट अलग-अलग होता है, माने जितनी बड़ी सम एश्योर्ड, जितनी बड़ी पॉलिसी, उतना ज़्यादा डिस्काउंट। दूसरी अहम बात, जितनी बड़ी सम एश्योर्ड उतना ज़्यादा बोनस। अगर आप इस चार्ट के ऊपर गौर करो तो आपको पता चलेगा कि अगर 1 लाख की पॉलिसी है तो बोनस है 44 रुपया, और वही पॉलिसी अगर 1 लाख या 1 लाख के ऊपर है तो उसका बोनस रेट होता है 45 रुपीज़ पर थाउजेंड। तीसरी चीज़, फाइनल एडिशनल बोनस।
अगर आप फाइनल एडिशनल बोनस के इस चार्ट के ऊपर गौर करो तो फाइनल एडिशनल बोनस चालीस रुपया है, तो वहीं पे अगर दो लाख के ऊपर पॉलिसी है तो उसका फाइनल एडिशनल बोनस बनता है सत्तर रुपया पर थाउजेंड। दोस्तों आइए एक उदाहरण लेके इस बात को समझने की कोशिश करते हैं। अगर कोई पैंतीस उम्र का आदमी इक्कीस साल के लिए एंडोमेंट पॉलिसी दस लाख की लेना चाहता है तो उसे क्या फ़ायदा होगा अगर सिंगल पॉलिसी लेता है तो, और क्या नुकसान होगा अगर वो स्प्लिट पॉलिसी लेता है तो। अगर यह आदमी दस लाख की सिंगल पॉलिसी लेता है तो उसको ईयरली प्रीमियम फोर्टी एट थाउजेंड आता है, मगर यही आदमी अगर दस लाख की पॉलिसी लेते समय अगर एक एक लाख की दस पॉलिसी लेगा तो इसका एक लाख पॉलिसी का प्रीमियम आता है फाइव वन नाइन नाइन, माने दस पॉलिसी का प्रीमियम बनता है fifty one thousand nine ninety. अगर आप देखेंगे तो प्रीमियम में तीन हज़ार एक सौ इकतीस रुपया बढ़ोतरी हो चुकी है। मैच्योरिटी में अगर आप देखेंगे दस लाख की सिंगल पॉलिसी में यह आदमी इक्कीस साल में दस लाख रुपए जमा करेगा, मगर यही अगर दस पॉलिसी लेता है तो उसे जमा करना पड़ेगा दस लाख सिक्सटी नाइन थाउजेंड, माने कि चौंसठ हजार रुपया ज़्यादा जमा करना पड़ेगा। मैच्योरिटी में आप देख सकते हैं सम एश्योर्ड तो दोनों जगह पे सेम रहेगी दस लाख दस लाख, मगर बोनस पे इसका क्या असर होता है। सिंगल दस लाख की पॉलिसी में bonus rate forty five rupees per thousand होने की वजह से उसे बोनस मिलेगा nine lakh forty five thousand, मगर दस पॉलिसी लेने के कारण एक एक लाख की पॉलिसी का बोनस बनता है चवालीस रुपया, और चवालीस रुपये के रेट से इसका एक लाख की पॉलिसी का बोनस बनता है नाइन्टी टू थाउजेंड फोर हंड्रेड, माने कि दस पॉलिसी का बोनस बनता है नौ लाख चौबीस हज़ार रुपये। यहाँ पे उसको इक्कीस हज़ार रुपया बोनस का नुकसान हो सकता है। और अगर आप फाइनल एडिशनल बोनस देखें तो सिंगल पॉलिसी में इसे मिलने वाला फाइनल एडिशनल बोनस है सौ रुपया पर थाउजेंड, माने कि एक लाख रुपया, और वहीं पे जब वो दस पॉलिसी स्प्लिट करता है तो उसे मिलने वाला फाइनल एडिशनल बोनस होता है पचास रुपया पर थाउजेंड, जो बनता है पाँच हज़ार रुपया पर पॉलिसी, माने दस पॉलिसी का बनता है पचास हज़ार रुपया। यहाँ पे कस्टमर को पचास हज़ार रुपये का नुकसान हो सकता है। तो टोटल रिसिप्ट आप देख सकते हैं, अगर दस लाख की सिंगल पॉलिसी लो तो टोटल रिसिप्ट इक्कीस साल के बाद बनती है बीस लाख पैंतालीस हज़ार रुपये, और अगर एक एक लाख की दस पॉलिसी दी जाए तो बनता है उन्नीस लाख चौहत्तर हज़ार रुपये, माने कि total loss of one lakh thirty five thousand rupees, चौंसठ हज़ार रुपया एक्सेस प्रीमियम और बोनस और एफ ए बी का लॉस इकहत्तर हज़ार रुपये। इस उदाहरण में अगर नौ सौ चौदह इक्कीस माने एंडोमेंट पॉलिसी अगर इक्कीस साल की ली जाए दस लाख की पॉलिसी, तो और अगर आप इस पॉलिसी को पाँच लाख प्लस पाँच लाख में स्प्लिट कर दे तो कस्टमर को कोई भी लॉस नहीं होगा, क्योंकि पाँच लाख के ऊपर high sum assured rebate three percent दोनों ही पॉलिसी में उसे मिलेगा और बोनस लॉस भी नहीं होगा। दोस्तों इस चार्ट के जरिए आपको कुछ अहम चीज़ें ध्यान में आई होगी। अगर Policy Split ना करो तो कस्टमर को हाई सम एश्योर्ड रिबेट माने कि डिस्काउंट ज़्यादा मिल सकता है और बोनस और एफएबी में बढ़ोतरी हो सकती है। Policy Split करो तो कस्टमर को प्रीमियम भी ज़्यादा भरना पड़ेगा और बोनस में भी नुकसान हो सकता है। अब बात रह जाती है कि इतना सब कुछ समझने के बाद भी Policy Split karna कब फायदे में हो सकता है। हर पॉलिसी में जो हाई सम एश्योर्ड रिबेट का सबसे हाईएस्ट स्लैब है उसके ऊपर अगर आप Policy Split करो तो कस्टमर को कोई नुकसान नहीं हो सकता। अगर कस्टमर बड़े सम एश्योर्ड की पॉलिसी ले रहा है और बड़े सम एश्योर्ड की पॉलिसी लेने के बाद भविष्य में कभी भी उसे अगर फाइनेंशियल क्रंच आ जाता है, पैसा भरने की तकलीफ अगर आ जाती है, तो Policy Split करने की वजह से शायद वो कुछ पॉलिसीज शुरू रख सकता है, रिस्क कवर चालू रख सकता है और कुछ पॉलिसीज पेड अप करके रख सकता है। और इसीलिए जब कभी एक पॉलिसी कस्टमर स्प्लिट करके लेना चाहता है तो नॉर्मली LIC उस कस्टमर से अपना कंसेंट मंगाती है कि वो जानता है कि Policy Split करने की वजह से शायद उसको कुछ डिस्काउंट कम मिलेगा और बोनस में भी कटौती हो सकती है। दोस्तों, पॉलिसी होल्डर की ज़रूरत के हिसाब से उसे समझाकर उसके कंसेंट के साथ अगर आप उसकी Policy Split करो तो बेहतर, वरना आपका सर्विसिंग का काम आप खुद बढ़ा रहे हैं। Premium collection, nomination change, address change, maturity, loan, ऐसे सारे ही पॉलिसी सर्विसिंग मैटर में आपने जितनी Policy Split की है उतने सारे फॉर्म्स आपको भरने पड़ेंगे। पहले आप एक प्रपोजल फॉर्म के ऊपर कस्टमर को जितनी चाहिए उतनी पॉलिसी दे सकते थे, मगर अब ऐसा नहीं रहा। नए सर्कुलर के हिसाब से हर पॉलिसी के लिए आपको अब नया फॉर्म देना होगा with all the KYC attachments. माने कि अगर कस्टमर को आप 10 पॉलिसी दे रहे हैं तो आपको 10 प्रपोजल फॉर्म, 10 कोविड के form, 10 age proof, 10 PAN card, Aadhaar card, income proof, ये सब देना होगा। दोस्तों, पॉलिसीज बढ़ाने से आपको शायद नाम मिल सकता है, मगर लाइव्स बढ़ाने से आपको क्लब मेंबरशिप मिल सकती है। क्लब मेंबरशिप देते वक्त कारपोरेशन सिर्फ और सिर्फ आपके लाइव्स और आपका लैप्सेशन रेशियो देखती है। It is always better to have quality in quantity. बाकी आप लोग समझदार हो। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए।